कि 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 अपने हैं अब आप सब आप सब अच्छे होंगे आई सीटी वर्चुन क्लास्ट रूम में आप सब का स्वागत है मैं विकास लास 11 का मैथ सम करेंगे चैक्टर है यहां पर मुटेशन से रिलेटेड कुछ गुछ क्वेशन कर रहे थे चलिए उनी को कंटीनु करते हैं यहां पर एक क्वेशन है आपके लिए क्या बोला गया इन हौ मैं वेज चैन दे लेटर्स ऑफ दो वर्ड पर मुटेशनस कें बी अरेंगे इस दर आपको तीन अलग लागा वर्ड स्टार्ट विट पी एंड एंड विट एस तो अगर ऐसी कंडीशन हो जिससे वर्ड पी से सुरू होता है ऐसे अन्ट होता है दूसरे पार्टन बोला है इस आल वोवल्स हार टुगैदर एंड तीसरा है देर आर ओल्वेज फोर लेटर बिट्वीन पी एंड यह अलग-अलग कंडीशन हैं शब्द पर्मूटेशन के अक्षरों को कितने तरीके से विवस्तित किया जा सकता है यदि चैनित शब्द का प्रारहम पी से तथा अंत ऐसे है ठीक है दूसरा है चैनित शब्द में सभी सवर एक साथ है और तीसरा है चैनित शब्द में पी और S के मद्ध है सदेल चार अक्षर हों तो यह आपको कंडिशन दी गई हैं तो देखिए ऐसा कुछ बोला गया है कि सबसे पहले आपका पी आए सबसे पहले तो आपको देखना पड़ेगा कितने लेटर्स हैं कितने अलफाबेट्स हैं काउंट करेंगे एक दो तीन चैसाथ आठ नो दस ग्यारा बारा बारा है तो यह पीशे शुरू होता है ऐस से अन्त होता है तो इसका आपको बताना है कि वह कितने तरीके से ऐसा वर्ड रेंज किया जाता है बीच के जो दस अलफाबेट्स बच गए बस उन्हीं को आपको चेंज करकर करके देखना है तो यह चीज आपको ध्यान रखनी है अब इसी के अब कहए लग आपको करेंगे पहले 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 पार्ट करते हैं फिर उसके बाद आगे करेंगे फटा-फट मोझे ceremony कितने तरीके से Eagles वित तो बच्चों किसी का ऊंसर आया अगर किसी भी बच्चे का अश्र आया है तो हैंड्रे बत्चा घ कोई भी बच्चा जिसनका उत्तर आ गया हो कि पार्ट वन का पहले पार्ट का कि उससी कभी नहीं आया NGIC GERTS जब ग्रतों इंचा नंधिचा नहीं जी आ छस्वाशन इस को ऑफ टो ट्री थम्हा चिसर्थ सिर्ट अथारा इक स्टों आंचबालेंच दोट कि यह फिरिख है ए कि अफौल ओल सिटी आ खर आफ किराद नीन आठे सिरो निनाब्स यह इंद्स टेग क्या बोलेंगे इसको कैसे प्रणाूंस करेंगे इसा अप्टारा लाख शद्धाजार कर द आरलार के शद्धाजार चाहर सो इस तो थीक अप्टे अतलब सॉ बाकी के पार्ट के आया आपका अन्सर क्या शुआ विनिया इस कोई बात नी बाकी भी में आप रहां सो थीक आ प्रिक्टि का अप्क है इसका दॉद अब अच्छी देख लेते हैं जो फर्स्ट पार्ट है इसमें क्या बोला गया है सबसे पहले तो मुझे यह बताईए कि कितने एलफाबेट्स हैं there are 12 letters in the word permutations ठीक है एक दो तीन चार पांच छे नो दस ग्यारा बारा टोटल बारा अलफाबेट्स ठीक है एंड अब दूसरी चीज हमें क्या देखनी है कितने एलफाबेट्स कितने लेटर रिपीट कर रहे हैं अपने आपको जो रिपीट कर रहे हैं वहीं उतने फैक्टोरियल से तो हमें भाग करना पड़ेगा जब अरेंज करेंगे चीजों को तो देखिए हमें सिर्फ टी यहां पर दिख रहा है जो कि दो बार आ रहा है अब देखिए फर्स्ट पार्ट की बात करें तो हमें पता है वी नो क्या बुला है पी और एस को फिक्स कर दिया है पी एंड एस आर फिक्स्ट एट एक्स्ट्रीम एंड्स एक्स्ट्रीम एंड्स का मतलब क्या है बचो एक्स्ट्रीम एंड्स का मतलब है दोनों तरफ ठीक है अना बोला गया है ना कि वर्ड स्टार्ट विद पी वहीं लेफ्ट एंड पे पी यहां पे रख दिया है राइट एंड पे एस रख दिया है तो दोनों एंड पे दो वर् तो किसने बचे दस बचे तो अब बोल सकते हैं अर्रेंजमेंट can be done with 10 letters in following ways अलग अलग तरीकों से हम क्या कर सकते हैं दस जो आपके letters हैं उनके arrangement कर सकते हैं मतलब 10 factorial आएगा और T two times appear हो रहा है इसलिए दो factorial से इसको divide कर देंगे 10 factorial मतलब क्या हुआ 10 into 9 into 8 into 7 into 6 into 5 into 4 into 3 into 2 into 1 या फिर एक काम करो इसको 2 factorial ही रहने दो denominator में दो factorial है यह आपस में कड़ गया अब question tough नहीं है बहुत आसान है बस बात है calculation की इन सब को multiply करना है आपने अपने सुविदा के according और आपना answer आएगा 18,14,400 ठीक है बलकुल सही उत्तर है no down कर लिजिए जिस भी बच्चे का नहीं हुआ था या आपको लगता है कि आपने दूसरे तरीके से किया था तो वो भी hand raise करके मुझे बता सकता है अगर किसी ने और तरह से किया हो तो बाकी अगर किसी को doubt लगता है इस पार्ट में वही कुछ अलग लगता है आपका answer कुछ अलग आया हो तो भी आप पात करा करके बता सकते हैं अधरवाइस no down कीजिए देखे हमें जो statements है वो भी लिखना जरूरी है ठीक है बच्चो डारेक्ट आप आंसर करेंगे तो पूरे marks नहीं मिलेंगे ठीक है डारेक्ट अगर आप नहीं यह कर दिया तो पूरे marks तो नहीं मिलेंगे आपको कुछ नहीं मिलेंगे आपको कुछ सेकिंड और थर्ड पार्ट का आया आंसर किसी का पार्ट टू एंड थ्री कोई भी बच्चा है वेरी गुड जी आएसी थराली बेटा माइक ले लिजी आप इसको हम एरेज कर देते हैं यह शावास बेटा है बताइए अब 24,19,200 बहुत अच्छे बेटा क्या नम आपका कभी था वेरी गुड बेटा अच्छा थर्ड पार्ट का आया 2,54,16,00 ठीक है अच्छा मुझे यह बताइए बच्चे कि जो थर्ड वाला है ठीक है थर्ड वाले में 10 फैक्टोरियल बाई 2 फैक्टोरियल को किस से मल्टीप्लाई किया आपने बता सकते हैं 14 जे 14 वेरी गुड विल्कुल सरी बहुत अच्छे बेटा अच्छा बेट जाए आप अच्छा लिए जी आई सी गयर से बेटा आप ले लीजिए माइक शावास बोले बेटा आपका माइक ओन नहीं है आवाज नहीं आरी बेटा आपकी फिर से ओफ करके ओन कर लीजिए जी बात थी अब बोले बेटा आपका सेम आंसर आया है और दूसरा वाला तो ऐसा है पर तीसरा वाला नहीं है अच्छा तीसरा वाले का आपका क्या है बताईए आंसर बता सकते हैं बेटा आप तीसरा वाला जब पच्छीस चालिस सोला जीरो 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 बेटा सेम ही तो होगे यह है ना सेम आंसर आया है चलिए शाबास बैठ जीए आप बहुत अच्छे तो बच्छों लगभग आप सबका सेम आंसर आ रहे हैं ना कि देख लेते हैं हो सकता है कि कुछ बच्चों को समझ में नहीं आया होगा एक्सपेक्ट भी नहीं करता मैं वाकि यह है कि आपको समझना जरूरी है मैं समझा रहूं ना चीजें समझना अगर कोई कोई चीज बीच में नहीं समझ में आये हाथ खड़ा करके पूछ लेना वेटा तभी आपके कॉंसेप्ट क्लियर होंगे और यह चीजें ट्वेल्थ में भी आपके काम आएंगे जो बेसिक कॉंसेप्ट है उसको हमेशा क्लियर करके चलो तो इसलिए मैं समझा रहा हूं इनको वोवल्स आर वृल टोगैदर तो इसमें सबसे पहले मुझे बताये पर्मुटेशन में वोवल्स कितने हैं इस पर्मुटेशन जो आपका वर्ड है इसमें वोवल्स कितने हैं कौन से होते हैं वोवल्स ए-e-i-o-u यही स्वार होते हैं ना बच्छों English alphabets में A, E, I, O, U, ये सब vowels होते हैं, ये knowledge होनी चीए, तब ही आप इसको कर पाओगे, अब देखिए, E आ गया, एक ये आ गया, एक ये आ गया, वोवल, दो हो गया, एक ये आ गया, तीन, एक ये आ गया, चार और एक ये पाँच, फुल कितने वोवल हैं, पाँच है, अब यहाँ पर ये बोल रहे हैं, कि E हो गया, U, A, I, O, ये सब के सब एक साथ आने चाहिए, एक साथ, इसको मैं एक यूनिट मान लूँ, क्योंकि ये जहां भी रहेंगे, एक साथ रहेंगे, अब इसके अलावा कितने आपके letters बच गए, मुझे बताईए, एक, दो, तीन, चार 5, 6, 7, 7, 7 letter बच गए न, total 12 थे, 12 में से 5 ये हो गए, तो कितने बच गए, 7 बच गए, तो 7 alphabet को हम यहाँ पर arrange कर सकते हैं, लकिन समझना ये एक unit हो गई, मान लिजी ये सारे vowels एक साथ पहले आगे, बाकी के alphabet बाद में आगे, कभी ऐसा भी तो हो सकता है, कि ये वाला एक, ज लकिन नमबर पर गवल सागे, फिल बाकी के 6 alphabet सागे, ऐसा भी हो सकता है, वह ये भी तो, ये एक unit है, पर ये भी तो arrangement करेगा, इन सब के साथ, तो देखिए, ये हो गया, किस तरह से मैं बता देता हूँ आपको, total हमारे पास कितनी units है, कितनी चीजें हैं, exchange करने के लिए, कि कि ये पूरी unit बनाई जो हमने, वोवल्स की ये 8 है, तो क्या आएगा 8 का factorial, बटे, 2 factorial क्यों लिखा, reason हर चीज का होता है, समझना है आपको 2 factorial इसे लिखा, क्योंकि यहाँ पर T 2 है, एक ये T है, और एक ये T है, T तो दो बार आ रहा है, इसलिए 2 factorial मैंने लिख दिया है, अब एक चीज और समझनी है, कि इस से answer नहीं आएगा, इस से बात नहीं बनेगी, क्यों, क्योंकि ये जो पांचों आपके वोवल्स हैं, अलग-अलग है, हना, E, U, A, I, O, इनका arrangement भी, इनका sequence भी तो change हो सकता है, हो सकता है, E यहाँ पर पहले आया है, किसी में E, second number पर आया, कही इसको multiply भी करना जरूरी है, समझे, पांच factorial से इसको multiply करेंगे, तो easily आप इसको निकाल पाएंगे, समझ के बच्चों, तो इसके बाद जब आप answer निकालेंगे, इसको multiply करेंगे, calculation part आपको आता है ना, तो 8 factorial को क्या लिख देंगे आप, 8 into 7 into 6 into 5 into 4 into 3 into 2 factorial into 5 factorial by 2 factorial, यह अपस में कट जाएगा, 5 factorial का कितना आता है, 120 आता है, 120 into, इन सब को multiply करेंगे, तो यह आपका answer आजाएगा, ठीक है, 24,19,200, बिल्कुल सही answer है, ठीक है, तो इसको solve करके आपका यही answer आना चीज़, किसी बच्चे को doubt है, इसमें, statement आपको जरूर लिखनी है, यह चीज़ धानक ना बच्चों ठीक है, statements लिखेंगे आप जरूर, मैंने question समझा दिया, statement कैसे लिखेंगे, जैसे, first part में हमने लिखा था, कि वह total आपके 12 letters है, permutations में, जिसमें से 5 vowels एक साथ अकर होते हैं, तो बाकी 7 letters बते arrangement के लिए, और हमने जो vowels हैं, सारे उसको एक entity मान लिया है, तो total 8 object होगे arrangement के से लिए, 8 factorial बते, 2 factorial ways में हम इनको arrange कर सकते हैं, लेकिन 5 vowels भी हैं, उनको भी arrange करना है, इसलिए 5 factorial तरीकों से उसको भी arrange किया जा सकता है, और इनकी सब की arrangement कितनी हो जाएगी, by the principle of multiplication, 8 factorial बते, 2 factorial into 5 factorial करके आपके answer निकाल देंगे, हाना, कोई doubt हो इस पार्ट में, पूछ ले ना बचो, कोई doubt नहीं है न, अगला पार्ट करें, next part, चलिए, next part करते हैं, समझ में सब क्या आ गया, note down कर लिया सब ने, चलिए, third part में क्या है, condition देखे, there are always four letters between P and S, समझ न, कि क्या बोला जा रहा है, यह permutation से सब को पता है, ठीक है, अब यहाँ पे आपने दो alphabet कर दिये fix, ठीक है, दो alphabet fix कर दिये, लेकिन यह बोला गया है, P और S के बीच में हमेशा चार letters रहेंगे, चार alphabet रहेंगे, चार letter रहेंगे, P और S के बीच में, अब दो की position कर दी fix, तो कितने हो गए यह, दस बच गए, बाकी के, दस letters बच गए, जिनका arrangement हमने करना था, तो क्या होना चाहिए, दस factorial बटे, आठ factorial होना चाहिए, यह चीज़ समझ में आवे, कि दो की position fix किया है, दो की बता दी है, कि इनके बीच में, चार आपके letters आने चाहिए, बाकी, वह पी और एस को छोड़के, दस letter बचे, तो दस factorial बचे, दो factorial आए, यहां पर कितना आएगा, दो factorial है ना, दस factorial बचे, दो factorial चूंकि, वह टी दो बार आ रहा है, लेकिन, अब बात यहां से नहीं बनेगी, total हमारे पास कितने हैं, बारा letters है, तो एक, दो, तीन, चार, पांच है, 7, 8, 9, 10, 11, 12, यह है, अब समझना बचो, यह आपस में भी आगे पीछे हो सकते हैं, यहां पर S आ सकता है, यहां पर P आ जाएगा, कभी S भी तो हो सकता है, पहले S आ गया, दूसरा P आ गया, बस यह बोला गया है, यह नहीं बोला गया ना, कि पहले P आना चीए, बाद म आसा आना कि, यह बोला हीं दोनों के बीच में 4 अलफाबेट आने चीए, तो यह अरेंज होंगे, हना, दो तरीके से इनको अरेंज कर सकते हैं हम, हर चीज में, हना, और दूसरा, भई, इनको भी 7 तरीकों से हम अरेंज कर सकते हैं, कैसे समझना, देखिए, यह हो सकता है कि यह दोनों first, यह P first place पे आगया, एस first place पे आगया, तो एक 5 में स्थान पे आएगा, फिर यह दूसरे स्थान पे आएगा, तो यहाँ पे छटे स्थान पे आजाएगा, अना, फिर P और S में से एक alphabet इस स्थान पे आएगा, तो एक इस स्थान पे आजाएगा, मतलब last में कित एक, दो, तीन, चार और ये P और S यहाँ पर आएगा इससे आगे तो नहीं जा सकते तो टोटल आपके कितने 7 तरीके से इसको हम अरेंज कर सकते हैं तो टोटल हो गया 14 that means 14 से इसको आप multiply भी कर देंगे और आपका answer आज है ठीक है इस तरह से इसको करना है नोट डाउन इसको कर लेजिए कुछ doubt अगर लगता हो पूछ सकते हैं यह calculation पार्ट है वो तो आप कर लेंगे easily है ना calculate multiplication करना है divide करना है वो आप simple चीज़ से कर लेंगे main चीज मैंने बता दी है आपको सबको अच्छे से आ गया ना अब थोड़ा है मैं combination के बारे में आपको बताता हूं Combinations के बारे में हम पढ़ेंगे फिर उसके बाद हम समझेंगे की Combination और Permutation में क्या अन्सरी ठीक है Confuse ताकि Infusion न organizing न बने तो इसलिए Combination को हम क्या बोलेंगे Combination को बोलेंगे संचे क्या बोलेंगे Permutation को जैसे क्रमचे हम बोलते थे वैसे ही Combination को संचे बोलें क्या बोला गया है, combination is an arrangement of item in which order does matter, समझ ना बचो, यहां पर बोला गया है, कि जो combination, संच्य है, वो ऐसा arrangement है, कुछ चीजों का, कुछ item का, जिसमें order matter करता है, order समझ गए, order मतलब कौन सी चीज पहले आएगी, कौन सी चीज बाद में आएगी, यह matter करता है, तो order इसमें फरक पड़ता है, कि order क्या है, ठीक है, order नहीं फरक पड़ता है, जबकि permutation में फरक पड़ता था order से, order does not matter, मतलब, since the order does not matter in combination, there are fewer combination than permutation, the combination are subset of permutation, तो यह ऐसा बोला गया है, कि जब भी, यहाँ पर order matter नहीं करता, तो यहाँ पर कम combination बनेंगे, permutation में ज़्यादा बन रहे थे arrangements, यह चीज आपको पता होनी चाहिए, अब देखे, एक example की मदद से मैं आपको समझाने की कोशिश कर होंगा, ठीक है, पीन खिलाडी है, एकस, वाई और जैड, पीन प्लेयर है, इनको लेके हमें एक टीम बनानी है, ठीक है, एकस, वाई, जैड, तीन प्लेयर है, तीन खिलाडी है, इनको लेके हमें एक टीम बनानी है, तो कितने तरीके से हम यह टीम बना सकते हैं, जड़ा सो तो X, Y, X और Y को एक टीम में रख दिया हमने यह बन गई एक टीम आगा यहाँ से कर सकते हैं X और Z को एक टीम में रख दें तो यह एक टीम बन गई या फिर हम ऐसे कर सकते हैं कि Y और Z को एक टीम में रख दिया तो यह एक टीम बन गई अब कोई भी बच्चा मुझे यह बता दीजिए कि इसके अलावा कोई ऐसा तरीका है वह तीन तरीके में ने बता दिये कि इनकी टीम बना सकते हैं कोई चोथा फोर्थ तरीका हो जिससे हम यह इन तीन लोगों का इस्तिमाल करके दो प्लेयर की टीम बना सकें तो प्लेयर होने चाहिए एक टीम में यह कंडिशन है तो मुझे बताईए कि इसके अलावा कोई टीम बन सकती है अगर आपको लगता है बन सकती है तो हाथ खड़ा करेंगे कोई भी बच्चा नहीं बन सकती, बिलकुल तो यह हो गया combination ठीक है, यह हो गया combination या फिर संच है लेकिन जब हम permutation की बात करेंगे यहाँ पर order matter करता है order matter करता है मतलब क्या हुआ कि भाई x है, इसके साथ y आ सकता है इसके साथ z भी आ सकता है ठीक है, तो हम यहाँ पर क्या बना सकते है एक तो x y, एक team बन जाएगी x z ठीक है, दूसरा है हमारा player y इसके साथ x भी आ सकता है और z भी आ सकता है तो एक team बन जाएगी y x और एक team बन जाएगी y z तीसरा player है z, यहाँ पर आ सकता है X और Y ठीक है यानि एक टीम बन जाएगी ZX और एक टीम बन जाएगी ZY ठीक है तो यहाँ पर देखिए permutation में हम 6 तरीके से टीम बना पा रहे हैं जबकि combination के case में हम 3 तरीके से टीम बना पा रहे हैं क्योंकि इसमें order से फरक नहीं पड़ता इसमें order क्या है उससे फरक पड़ता है समझ गए अंतर आप क्या है यह बहुत important है बचो जहां से समझना मैं इसलिए समझा रहा हूं देखिए जहसे यहां पर एक टीम बन गई xy बन गई ठीक है अब दूसरी टीम यहां पर बना दी qi aí number तो वही है रहेंगे न टीम में x और य इस थीम में भी x ltd भॉडियों सेम बन दheroic है इन तीमों मेंलेकिन order अलग-अलग हो गया, यहाँ पे पहले x का नाम लिया गया है, यहाँ पे पहले y का नाम लिया गया है, that is why it is permutation, और permutation में order matter करता है, इसलिए भई हम अलग-अलग लिखेंगे हम तो, जबकि combination में अलग-अलग लिखने की जरुवत नहीं होती, यह चीज समझनी है, no down कर आएंगे next session के लिए किसको combinations को, ताकि हम और detail में पढ़ सकें और कुछ questions इनके कर सकें, तो बचो इसी के साथ आज का session हम यहाँ पे end करेंगे, thank you and have a nice day.